विल्कम टू माई चैनल फ्रेंड्स पिसीबी रिबेंगी सेंटर में आपका स्वागत है और कैसे हो यहां तो कडाके की फेंडर ही भाई गरम कापड़े काम में ले रहे हैं और आज का जो टोकिक है वो एक सेमसेंग की स्प्लिट ऐसी की पीसीबी है इस पे है तो हम आपको य मैं दिखाना चाहा रहा हूं कि इसमें जो प्रोब्लम है वो यह है कि इसकी मोटर है और जैसे ही इसको सप्लाई देता हूं तोन हो जाती है जबकि पीसीबी इस टाइम ओफ है और यह वो बाइद्रेशन भी कर रही है बिल्कुल में है अब हम मँई दीखाता हूं कि क्या परेशा नहीं आ रही ऐ को कि इसके अंदर यह वोटो कपलरा आता है कि यावाला कि की तो यह अटो कंपलर रही है जो इस अब आईए तो इसकी अब चालो नीचे ए मोटर लेकिन ये डारेक्ट चलती रहती है ये मोटर बंद नहीं हो रही है तो अब प्रेंट्स इसका सेलोशन जो है मैं दिखा रहा हूं आपको कि पिसीबी को बंद कर दिया और में वोल्टेज टस पर दाउ मैं अब ओटकॉपलर की इनकोथ के अंदर में वोल्टेज टस करता हूं देखो तो बंद पोजिशन में इंपूट पे कोई वोल्टेज नहीं आ रहे हैं कोई वोल्टेज नहीं है वोल्टेज नहीं आने के बावजूद भी एक प्लर ओन हो रहा है तो इसका मतलब ये ओटो कपलर ही खराब तो अब मैं इसको जेंज़ करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि या है ये बलाओ प्रेंट्स ये शेम संग पीसीपी में ही आता है बाकी पीसीपी में ये बहुत कम आता है ओजनल की कई पीसीपी में भी आता है एक दो कहर ओर पीसीपी है उनमें भी आता है तो ये मार्केट में मिलता ही नहीं है ये और मिलता भी अगर है तो बहुत महेंगा मिलता है हालागि मेरे पास तो कई पीसी दूँ से निकाले पीस पड़े तो मैं इसको लगाऊंगा भी और आपको प्रेस करके दिखा रहा हूंगा बाकी चीजें मिलती नहीं है बहुत मुश्किल हो जाता है हुआ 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 है हुआ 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 हु तो प्रेंच यह मैंने बाहर कर लिया है और बाहर निकाल करके मैं इसको थोड़ा सा शेयर करता हूं कि क्या तो मैं इसको भी दाइवर मोड के किया और इसको चेक करता हूं कि क्या प्रेशन इसमें आरे यह दिखा रहा है कुछ नहीं दिखा रहा है इस साइड यह कुछ नहीं दिखा रहा है दूसरी साइड भी कुछ नहीं दिखा रहा है एक मिन्ट में बजर पे लेता हूँ इसको कि क्या है देगे बजर पे भी ये कुछ नहीं बताता हूँ जो लो प्रेंस में इसको बदलता हूँ ये दूसरा मेरे पास फीस है छेम इमें इसमें डालता हूँ ये मैं फीस डाल दिया हूँ इसके अंदर और अब भी सोल्डिंग करता हूँ तो ये भाई मेरे पास देखो सिखने के लिए आया है तो मैं इसको भी बता रहा हूँ हम अब कुल्दीब जी अब समझत आ जाएगा मालोग फोल्ड को भी आगया अब हीसे डालों कि और तो अब दुब्ला कर लोगा किर अअ अराम शे कर लोगे और दोस्तों बीच मैं यह करना चाहता हूं मैं कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो सबस्राइब दूरे कर ले ताकि आपको आने वाला वीडियो का नोटिवेशन तुरंत मिल जाए तो दोस्तों मैं यह विल्कुल लगा दिया है और यह पीसीबी में भी मोटर सेंसर सब लगे वे इसके उपर फिर से मैं इसको इक पर शेक करता हूं कि क्या कंडिशन इसकी वहती है अब देखे दोस्तों मेरी पीसीबी में सप्लाई आ गई है लेकिन अब मोटर नहीं चल लगे अब मैं इसको ओन करता हूं बटन को यह बटन ओन हो गया अब देखते हैं क्या पर दोस्तों इस तरीके से यह मोटर चलनी चाहिए जबकि इसके अंदर डारेक्ट चल रही थी तो यह पका खराब हो गया अब मोटर चलने का सही तरीका जो है वह यह होता है जैसे मैं यहां से बंद करूंगा यह मोटर बंद होनी चीए अब यह देखिए मोटर बिल्कुल बंद हो गया जैसे में पीसीबी ओन करता हूं अब यह कुछ शेकंड बात चलनी चीए वह चल तो दोस्तों शेमसंग के अंदर अगर मोटर की परॉलम हती है तो शीरफ और और शीर पर यह सरकुटी है जैकर दोस्तों यह मिलना बहुत कटिन होता है क्यूंकि यह जापानी पार्स है यह इस पे लिखा रहता है बाकाईदा मेडिन जापान पीपीस बहुत मिलना मुस्किल हो जाता है और मेरे पास तो क्या है यह रहते हैं तो इसलिए मैं डाल दिया हूँ और यह मेरा काम भी हो गया हूँ कौर गड़ी हैं कि दोंबंगे नि दोश्रेवे धर लादा हूं तो एक रादया के चिए मैं सर्ण दिखा और ऑठ है और मैं E1, Black Sensor का होता है weeks A2 A2, Metal Sensor का होता है यह दोनों sensor के दो area, अभी motor का area क्या बनता है वह भी मापको दिखाता हूं अभ यह मैंने auto कर दिया चल गई PCB, अभी motor चल गई, अभ इस motor का area को चालू में हाथा हूं बढ़ें दोस्तों यह मोटर का सेंसर अठादिया मैंने, अब क्या बनता है इसमें, देखते हो यह ए थरी का एरियर आता दोस्टों, ए थरी, ए थरी का जो एरियर है वो इस मोटर का आ रहा है, अब देखिए यह मोटर बंद हो गई है, क्यों कुल दीज भी, समझ रहे हो ना बिल्कुल, क्योंकि ए थरी का, देखो, ए वन बलेफ सेंसर, यह सेंसर, मेटरों, और एथरी, मोटर का आप इसको अपन जैसे कम्प्लीट कर देंगे, यह आउट्फूट में सफलाई आ जाएगी, तुमां वापस इसको कम्प्लीट कर रहा हूं, यह मैंने कम्प्लीट कर दिया है, मैं इसको एग बार ओप करता हूं, यह ऑप हो गई, यह तो मैं इसको भी AC मोड में लेता हूं यह AC मोड आ गया है और अब मैं इसके वोल्टेज चेक करता हूं कि मेरी लाइन में वोल्टेज किते मिल रहे हैं मेरे वोल्ट तो मेरी लाइन में 178 वोल्ट आ रहे हैं सकती है क्योंकि मैं इसको किसी और चीश से चला रहा हूं इसलिए वोल्टेज कम आ रहे हैं लाइट से नहीं चला रहा हूं मैं इसको इसका है तो अभी मेरे 178 वोल्ट यहां देखे आ नहीं रहे हैं आउटपूट में नहीं आ रहे ह तो मैं इसको एक पिंग नोटल में लगा दिया है मैंने और दूसरा मैं इस मोटर पे रिले पे लगा के शोड़ता हूँ जो आएगी तो ये क्या रूप ने रिमाहर से पकड़ लेता हूँ इसको जैसे ही यहां एक तर्व या आशी वल्ट जो भी आएगे वह आएगे तो ये क्लियर हो जायेगी और प्रेंस इसमें दिखत और गया सकते है क्यूंकि मैं इसका मेरे पाच रिमोट नहीं है अब इसका टेम्परेशर का पता नहीं चावड़ा है मेरे को इसका टेम्परेशर क्या है अगर टे तो यह हो सकता नहीं भी आवे सप्लाई मेरी लेकिन मैं कुछ देर इंतजार करता हूं और इस शेंसर को में थोड़ा गरम भी करता हूं देगी क्या होता हुआ इस शेंसर को गरम करूँगा तो हो सकता आ जाए हुआ लेकिन क्या यह तीन मिनट ले लेती है दोस्तों तीन मिनट के बाद ही आवटूड मिलता है स्क्रिश कर्या कर सकते है ूर्चाल मिलत जाया प्पोर्ण प्पोर्ण साथ और नहां बड़ती है तो तो में तो जो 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 सेंसर को गरम करतां तो तो पिल्ले मैं जला लिए यह जो जो जेसे गरंकिया मुन्हें और अबी आउट पूट आ गए इसमें परश जैसे इसको गरंकिया मुन्हें कुरंट इसप्लाई मेरी आ गई है तो तो अभी यह फीजीपी घिलर हो गई तो दोस्तो अभी मैं आपको दिखा चुका हूँ पूरा प्रेक्टिकल इसका क्योंकि कही हूँगा यह कमेंट गया था कि साब क्या क्या जोड़ें क्या PCB के से स्टार गरें तो मैंने दिखा दिया दोनुं सेंसर लागाने पड़ते हैं मोटर लागाने पड़ते हैं उसके बाद यह आउटफूट आना ज़रूरी होता है आउटफूट अगर अपनी आगई है सेम वोल्ट तो फिर अपने PCB के लियर होगे दोस्तों तो दोस्तों अब अगले वीडियो में फिर मिलेंगे जैहिंद जैवार्थ